नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं और स्वागत करता हूं आप सभी दर्शकों का Prachya Jyotish Vigyan इस मंच पर। प्रिय दर्शकों, आज का ये जो विषय है वो वर्तमान परिस्थिति से जुड़ा हुआ है। मैं गोचर कुंडली से संबंधित कुछ विचारणीय तथ्य लेकर के उपस्थित हुआ हूं, लेकिन मैं आप सबों को आगाह करना चाहता हूं, ये राशिफल नहीं है, ये राशि चर्चा नहीं है। अगर ये राशि से संबंधित चर्चा होती तो मैं यहां पर लेकर के इसे उपस्थित नहीं होता, क्योंकि मैं जानता हूं कि Prachya Jyotish Vigyan इस चैनल पर दर्शकों की जो संख्या है वो सीमित है और जो विषय मैं लेकर के भी आप सबके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं, इस विषय पर अगर मुझे बड़ा व्यूज चाहिए तो वो मुझे मेरे दूसरे चैनल पर बेहद आसानी से मिल जाएगा। रात भर में उसका व्यूज काफी बड़ा हो जाएगा। लेकिन व्यूज के साथ साथ एक ज्योतिषी होने के साथ ही साथ ज्योतिष का विद्यार्थी होने के साथ हमारा कर्तव्य ये बनता है कि हमें वर्तमान समय से कुछ सीखना चाहिए, कुछ समझना चाहिए, कुछ मंथन करना चाहिए। वर्तमान परिस्थिति को कौन नहीं जानता। लोगों के साथ जो हादसे हो रही हैं, जो परेशानियां घटित हो रही हैं, लोग परेशान हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अगर उनके सामने ज्योतिष से संबंधित, भगवान से संबंधित बातें कहिए तो वो बुरा मान जा रहे हैं। और बुरा माने क्यों ना, वो दुखी हैं, परेशान हैं, उनको इस समय ये सारी बातें अच्छी नहीं लग रही हैं। मैंने क्या कहा कि समय चाहे कितना भी भयंकर क्यों ना हो, एक शिक्षक का काम सदैव अध्ययन और करना होता है और विद्यार्थियों का काम सदैव अपना काम करना होता है, अध्ययन अध्यापन का। हमारा यही काम है। परिस्थिति चाहे जब भी जितनी भी बिगड़े, हम उस परिस्थिति में अगर शामिल भी हैं तब भी अपना काम नहीं छोड़ सकते। मैं वर्तमान पिछले दिनों, कई दिनों से गोचर पर निरंतर, क्योंकि राशिफल में गोचर रोज देखता हूं, तो मंथन कर रहा हूं। इस समय गोचर कुंडली में दो नवम पंचम योग बने हुए हैं। एक तो ये मंगल और गुरु का बना हुआ है, लेकिन ये बहुत सामान्य समय के लिए, थोड़े समय के लिए, मंगल 45 दिनों के लिए है और गुरु भी तुरंत राशि परिवर्तन करके पीछे आ जाएंगे मकर में वक्री होकर के। अभी आने वाले दिनों में शनिदेव फिर से वक्रत्व अवस्था में जाएंगे, जिसका मैं राशिफल लेकर के उपस्थित होऊंगा। जाहिर सी बात है उस पर मुझे व्यूज भी चाहिए होता है और सभी को बताना होता है, तो वो उस चैनल पर होऊंगा। यहां पर तो केवल चर्चा होगी ज्योतिष से संबंधित।
गोचर में एक और भी नवम पंचम योग बना हुआ है, राहु और शनि का। गौर से देखिए तो ये दोनों के दोनों ग्रह मकर में शनिदेव स्वराशि में और राहु उच्च राशि में। विचारणीय तथ्य क्या है? ये नवम पंचम योग अभी क्या विचारणीय विशेष हुआ? विचारणीय है ये दोनों के दोनों ग्रह अभी पिछले दिनों सूर्य में थे, लेकिन अभी चंद्रमा के नक्षत्र में आ गए हैं। मैंने शनिदेव की चर्चा की थी और बताया था कि जब ये चंद्रमा के नक्षत्र में गोचर करेंगे तो मानसिक अशांति बहुत ज्यादा होगी। पिछले वर्ष भी जब लॉकडाउन लगा था, लोग परेशान थे। एक ऐसी जीवन, हम सबों के जीवन में पहली ऐसी घटना घटित हुई है जब हम ऐसा दिन देख रहे हैं। एक ऐसा दिन हमने देखा जब पूरी दुनिया बंद हो गई थी, लॉकडाउन में चली गई थी। हमने वो दिन देखा है। चिंतित थे, परेशान थे, उस समय भी कुछ ग्रह स्थितियाँ ऐसी थी। आज भी ऐसी ग्रह स्थिति है। और मैं आपको बता दूँ कि पहले से हम लोग निडर तो हुए हैं। जब प्रेशर बहुत अधिक बढ़ने लगता है तो क्या होता है, प्रेशर कुकर की तरह प्रेशर निकल जाता है। लेकिन अगर आंतरिक रूप से टटोला जाए तो कहीं ना कहीं हर व्यक्ति भीतर से भयभीत है, मानसिक रूप से अशांत है। वो चाहे दिखावे के लिए ऊपर ही ऊपर कितना भी बोल रहा हो, कुछ नहीं है, लेकिन भीतर से वो भयभीत है। अगर टटोला जाए तो वो भयभीत है। राहु और शनि दोनों के दोनों पापग्रह हैं। सर्वाधिक पापग्रह की संज्ञा राहु को है, उच्च राशि में है इस समय। शनिदेव पापग्रह कैसे हैं? चंद्रमा के नक्षत्र में, स्वगृही और चंद्रमा के नक्षत्र में। चंद्रमा कौन? मन। अब एज ए ज्योतिषी आपको क्या विचार करना है? चंद्रमा की स्थिति पर नजर डालिए। चंद्रमा हर दिन राशि, हर सवा दो दिन में राशि परिवर्तन कर जाते हैं। तो चंद्रमा के राशि परिवर्तन करते ही चंद्रमा के नक्षत्र में ये दोनों ग्रह बैठे हुए हैं, तो इससे कहीं ना कहीं चंद्रमा को भी प्रभावित कर रहे होंगे। बारह राशियों के मध्य ही हम सभी आते हैं, जीव जंतु जितने हैं सब इसी बारहों राशियों के मध्य ही आते हैं। और सबके पास अपना एक मन है, और जो ये मन है ये हर सवा दो दिन पर राशि परिवर्तन कर रहा है। ये मन हर दो दिन पर, सवा दो दिन पर राशि परिवर्तन कर रहा है। और इसी के नक्षत्र में दो पापग्रह गोचर कर रहे हैं इस समय। इसका सीधा प्रभाव चंद्रमा पर, और चंद्रमा पर जब सीधा प्रभाव पड़े तो मानसिक रूप से ये प्रत्येक व्यक्ति को कहीं ना कहीं परेशान कर रहा है। अब गौर करने वाली बात क्या है कि सबको अलग-अलग तरह से परेशान कर रहा होगा। जैसे मान लिया जाए कि जो जातक मेष लग्न के हैं, मेष लग्न, ध्यान से सुनिएगा, मेष लग्न, तो उनके लिए जो ये ग्रह स्थिति बनी हुई है, वो है तो नवम पंचम का और द्वितीय और दशम से संबंधित है, द्वितीय और दशम से संबंधित है, तो इनकी चिंता थोड़ी अलग होगी। क्यों? इनकी चिंता अपने कार्यक्षेत्र को और अपने कुटुंबी जनों को लेकर के या कार्यक्षेत्र को लेकर के विशेष रूप से ये परेशान चल रहे होंगे। अब इसी में जब जब ये चंद्रमा और थोड़ी सी ऐसी कंडीशन में आएंगे जब वो चंद्रमा भी और पीड़ित हो जाए, तो मेष लग्न के जितने भी लोग हैं वो बेहद मानसिक रूप से परेशान होंगे। ये गोचर कराता है। अब इसी में बहुत सारे मेष लग्न के ऐसे भी लोग होंगे जो चांदी काट रहे होंगे। सवाल उठता है उनके साथ क्या ऐसा नहीं हो रहा है? ऐसा नहीं हो रहा है तो फिर गोचर सही कैसे हुआ? जो अगर मेष लग्न के लोग चांदी काट रहे हैं इस समय, तो फिर गोचर सही कैसे हुआ? असल में यहीं पर निर्णय हो जाता है जन्म कुंडली की मूल स्थिति से। अगर जन्म कुंडली की मूल स्थिति उनकी मजबूत चल रही होगी तो कार्यक्षेत्र को लेकर के अपनी वाणी के कारण उसमें ज्यादा गहरा विश्लेषण नहीं है, कोई ज्यादा गहरा विश्लेषण नहीं है। विश्लेषण बस इतना ही है कि वो जिस भाव से संबंध बना रहा है, जहां दृष्टि डाल रहा है, उन उन भावों से संबंधित कठिनाइयां उनके जीवन काल में आ रही होंगी, उन उन भावों से संबंधित कठिनाइयां। अब वो जिस तरह की मजबूत ग्रह स्थिति को अगर लेकर के चल रहे होंगे तो चिंता तो उनको तब भी हो रही होगी। मैं खुद अपनी राशि पर इस चीज को घट, मैंने क्या कहा कि पिछले कई दिनों से मैं शोध कर रहा हूं, तो मैं नॉर्मली तो हर तरह से ठीक हूं, तो मैंने देखा कि जब मैं नॉर्मली हर तरह से ठीक हूं तो जरा कुछ और लोगों से बातचीत किया जाए कि क्या आपको इन इन क्षेत्रों से टेंशन आ रहा है। तो इस समय कई लोगों को तो पता भी नहीं चलेगा क्योंकि आप परेशान हैं। हर व्यक्ति अपने, एक सब्जी बेचने वाले से लेकर के रिक्शा चलाने वाले से लेकर के बड़ी फैक्ट्री चलाने वाला तक, हर व्यक्ति कहीं ना कहीं अपने आप में परेशान है। अब उससे अगर हम ये पूछ देते हैं कि क्या आप इस चीज को लेकर के परेशान हैं, तो सामान्य शब्दों में अगर कहें तो ये तीर मारने वाली बात नहीं है। लेकिन मैंने कहा था ना कि ये आम लोगों के लिए नहीं है, ये एक ज्योतिषियों के लिए। अगर ज्योतिषी बनना चाह रहे हैं आप, ज्योतिष को समझना चाह रहे हैं, तो उसके लिए है कि उसको ये लगेगा कि क्या बड़ी बात कह रहे हैं, इस समय तो मैं परेशान चल ही रहा हूं, हर व्यक्ति परेशान चल रहा है, ये कौन सी नई बात आपने बता दी। अगर आप एज ए ज्योतिषी भी यही सोचते हैं तो ये भूल कर रहे हैं। नहीं, हमें हर उस समय पर कड़ी निगाह रखनी होती है कि किन किन क्षेत्रों से किस राशि वाले परेशान। अब जैसे देखिए कि वृषभ के लिए अगर ग्रह स्थिति पर हम नजर डालें तो वृषभ के लिए ग्रह स्थिति उतनी बुरी नहीं है, तो क्या वो परेशान नहीं चल रहे होंगे? चल रहे होंगे, उनकी भी परेशानी चल रही है, लेकिन उन, उनकी जो परेशानी है वो व्यक्तित्व के ऊपर है, स्वयं को लेकर के है। वो चिंतित होंगे, हो सकता है वो जितना कर रहे हो उनको न मिल रहा हो, परेशान वृषभ भी है, लेकिन वृषभ लग्न के जितने भी लोग हैं वो भी परेशान हैं। लग्न शब्द पर ध्यान दीजिएगा मेरे, लग्न तो वृषभ लग्न वाले भी परेशान होंगे, लेकिन वो मेहनत करने के बावजूद उनको उतना मिल नहीं रहा है। उनके कहीं ना कहीं परेशानी के पीछे बस इतना ही है कि वो ठीक हर तरह से हैं, फिर भी महत्वाकांक्षा उनकी वो पूर्ण पूर्ण नहीं हो रही है, तो वो खुद को लेकर के बस ऐसे चिंतित हैं। वही हालात मिथुन के हैं। अगर आप मिथुन लग्न के जातकों पर अगर नजर डालें, जैसा मैंने कहा कि मैं जब इस पर व्यक्तियों से बातचीत किया तो पता चला कि मिथुन वालों को देखें तो एक अज्ञात भय से वो भयभीत हैं। नॉर्मली उनको कोई दूसरी बहुत परेशानी नहीं है। अब इसमें कई लोग ऐसे भी होंगे जिनका कोर्ट कचहरी में चक्कर चल रहा होगा, तो उनकी परेशानी इसमें और इंक्लूड हो जाएगी। जैसे मान लिया जाए कि कोई मिथुन लग्न का है, उसकी कोर्ट कचहरी से संबंधित परेशानी चल रही है, उसके स्वास्थ्य में कोई बहुत बड़ी परेशानी चल रही है, हो सकता है पिछले दिन उसको हार्ट अटैक आया हुआ हो। तो ये जो एक सामान्य सा तर्क मैंने दिया अज्ञात भय, कितना सामान्य है, किसको नहीं हो सकता अज्ञात भय, लेकिन ये अज्ञात भय भारी पड़ेगा किसके लिए? जिसकी स्थिति पहले से और खराब हो। जिसकी स्थिति पहले से और खराब हो उस, उसके लिए अज्ञात भय भारी पड़ जाएगा। यही गोचर होता है, यही गोचर होता है। जब हम राशिफल पर चर्चा करते हैं तो सामान्यतया देखा जाए तो राशिफल लगता है एक ही तो बात है, नॉर्मल तो है, कहां कुछ बड़ी बात है। अंतर पड़ता है किस पर? जिसकी परिस्थिति थोड़ी खराब चल रही हो या जिसकी बहुत अच्छी चल रही हो। एक सामान्य धारा में जो लोग बह रहे हैं, जिनका न तो बहुत ऊपर जा रहा है न बहुत नीचे जा रहा है, उनको बहुत कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता इससे। एक रिक्शा चालक को अगर हम वर्तमान अभी के माहौल को छोड़ दीजिए, अभी तो उनकी भी स्थिति खराब है, लेकिन एक सामान्य ग्रह स्थिति प्रभावित कर रही हो, रोज सवा दो दिन पर ग्रह नक्षत्र बदल रहे हो, क्या फर्क पड़ेगा उनको? एक सरकारी नौकरी में क्लर्क है, बाबू है, जाकर के अपने टेबल पर बैठे रोज काम करे, बहुत ज्यादा सवा दो दिन में चंद्रमा बदलेंगे, अपने सवा दो दिन के भीतर जो बदलाव करेंगे नक्षत्र में, हो सकता है बॉस आया डांट के चला गया, बात खत्म, उनको क्या फर्क पड़ा? फर्क पड़ता है किसका? बड़े बड़े जब व्यापार कर रहे हो लोग, जो सेल्फ काम कर रहे हो लोग, उनको एक दिन में ही बड़ा फर्क पड़ जाता है, नुकसान उनको हो जाता है, वो मानसिक रूप से, आर्थिक रूप से, हर तरह से उनको क्षति होती है। अब यही हालात अगर हम कर्क को लेकर के देखें तो कर्क को लेकर के भी दिखाई पड़ रहा है कि कोई बहुत विशेष चिंता नहीं है, लेकिन चिंता है। अगर वो व्यापारी हैं तो व्यापार में परेशानी निसंदेह होगी। ये नवम पंचम योग है, गौर करिएगा। मैंने एक और लाइन कहा था कि नवम पंचम योग बहुत अच्छा होता है, लेकिन ये दोनों के दोनों ग्रह बली अवस्था में नवम पंचम संबंध बना रहे हैं और चंद्रमा को इन्होंने अपने चंद्रमा के नक्षत्र में इन्होंने घर बनाया हुआ है। तो चंद्रमा है मन, और चंद्रमा हर सवा दो दिन पर राशि परिवर्तित कर रहे हैं। तो जो कर्क राशि के व्यापारी हैं वो कहीं ना कहीं निस्संदेह मानसिक रूप से परेशान चल रहे होंगे। अब इसमें मैंने कौन सा बड़ा तीर मार दिया, सभी व्यापारी मानसिक रूप से परेशान चल रहे हैं, लेकिन एज ए ज्योतिषी लाख लोग कहें कि आपने कौन सा बड़ा बड़ा तीर मार दिया, आप इस बात से विचलित नहीं हो सकते। आपका यही कर्तव्य है कि भाई ये तो एक महामारी का समय है जिसमें सभी कहीं ना कहीं परेशान चल रहे हैं, लेकिन हम चर्चा कर रहे हैं इस वर्तमान परिस्थिति के भीतर भी एक ऐसी ग्रह स्थिति बनी हुई है जो एक बड़ा कारण उत्पन्न कर रही है। तो ये व्यापार को लेकर के, दाम्पत्य जीवन को लेकर के, घर के कलह को लेकर के कहीं ना कहीं परेशान चल रहे होंगे। परेशान मतलब मानसिक रूप से परेशान होंगे वो। अभी जब तक चंद्रमा के नक्षत्र में स्थिति है ये लगातार चलेगा। सिंह के लिए भी अगर ये देखिए, यही सेम ग्रह स्थिति अगर सिंह के लिए देखें तो ये षष्ठ और दशम से बना हुआ है। अगर आम शब्दों में कहूं तो सिंह के लिए कोई विशेष चिंता की आवश्यकता नहीं, हर तरह से दिन समय ठीक दिखाई पड़ रहा है। सिंह लग्न, ध्यान रखिएगा, मैंने राशि शब्द अगर गलती से बोल दिया होगा तो वो लगातार जबान में बोलने से लग्न की चर्चा हो रही है। ये सिंह लग्न को देख लीजिए, ये ग्रह स्थिति अगर बनी हुई है तो उनको भी कहीं कोई बहुत विशेष चिंता है। कार्यक्षेत्र में कहीं ना कहीं उनको चिंता हो रही होगी, उनके बढ़ते शत्रुओं को लेकर के वो परेशान चल रहे होंगे, उनके बढ़ते शत्रुओं को लेकर के वो चिंतित हो रहे होंगे। या यूं समझ लीजिए कि उनके विकास को लेकर के कुछ ऐसे लोग होंगे जो बेवजह षड्यंत्र कर रहे हों, उनको नुकसान पहुंचाने का काम कर रहे हों, उनसे वो भयभीत और परेशान होंगे, मानसिक रूप से अशांत होंगे। कोई परेशानी नहीं लेकिन परेशान। अब यहीं पर अगर हम बात इस राशि कन्या की करें, राशि से शनि पंचमस्थ, सवाल उठता है कि जब मैंने इसमें सूत्र बताया कि राशि से शनि पंचमस्थ बहुत नुकसान करते हैं, बहुतों को बहुत नुकसान हुआ, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जो इसी में बहुत अच्छा एराइज कर रहे हैं, तो क्या ज्योतिष का सूत्र गलत हो गया? नहीं, सूत्र गलत नहीं हुआ। कई बार क्या होता है कि आपकी जन्म कुंडली की स्थिति बहुत अलग स्थिति में चल रही है, बहुत मजबूत चल रही है, आपकी ग्रह स्थितियां बहुत फेवर कर रही हैं, तो मामूली चीजें आपको कुछ बिगाड़ नहीं सकती। मैंने हमेशा कहा है गोचर वर्षा की तरह है, अगर दिन बढ़िया चल रहा है तो आप इसी वर्षा में पकौड़े खाइए, और नहीं ठीक खराब चल रहा है तो आप इधर सर छुपाएं उधर सर छुपाएं, ये सोचते रोड पर भागते हैं। कन्या को ही ले लीजिए, ये भाग्य से और पंचम से संबंध बना रहा है, कोई विशेष चिंता नहीं है। लेकिन अगर विद्यार्थी हैं तो विद्यार्थियों की शिक्षा में बाधा का ये प्रबल समय बन रहा है। अब आप कहेंगे कि कौन बड़ा तीर मारा, सभी विद्यार्थियों का समय चल रहा है, केवल खराब कन्या की ही क्यों कहें? यहीं पर ज्योतिषी विचलित हो जाता है, उसको लगता है कि हम तो बेकार की बात कर रहे हैं, सबके लिए तो समय खराब चल रहा होगा। नहीं, आप इस पर विचलित न हो। ये ध्यान रखिए कि आपने अगर कन्या के लिए कहा है तो ठीक कहा है। यहां जब जब सवा दो दो दिन के लिए चंद्रमा का नक्षत्र परिवर्तन हो रहा होगा, वो जितने भी कन्या राशि के विद्यार्थी उनकी शिक्षा पूरी तरह से बाधित हो रही होगी, उनकी शिक्षा बिल्कुल पीछे की तरफ भागेगी, तो ये डिस्टर्ब करेगा उनको।
मन पर कंट्रोल हो रहा है इस समय, और जब जब चंद्रमा परिवर्तित हो होकर के राशि परिवर्तन करेंगे, नक्षत्र परिवर्तन करेंगे, उनकी कुंडली की कमजोर स्थिति को बनाएंगे तो परेशानी होगी। तुला के लिए अगर देखें तो ये स्थिति कहां बन रही है, तो तुला के लिए स्थिति बन रही है चौथे और आठवें से। चौथे आठवें से बनने के कारण वैसे तो तुला को ढैया भी चल रही है, और चौथे आठवें से इनको भी अज्ञात भय, घर को लेकर के चिंता, हो सकता है मां की सेहत में परेशानी चल रही हो, यानी एक अज्ञात भय। निसंदेह तुला राशि के जातकों को एक अज्ञात भय, अंदरूनी तौर पर एक राशि नहीं लग्न, अज्ञात भय से वो जूझ रहे होंगे। कंफ्यूज मत होइएगा, लग्न तो। और फटाफट कोई पूछ न दे कि वृश्चिक को आपने नहीं बताया। इनके लिए भी अगर देखें तो ये कहां बन रहा है, तो पराक्रम और सप्तम से, कोई विशेष परेशानी नहीं, सब ठीक। हो सकता है व्यापारी हैं तो व्यापार में अज्ञात भय, दाम्पत्य में एक अज्ञात भय। धनु है तो धनु के लिए भी अगर देखा जाए तो शत्रु, धन को लेकर के चिंता। मकर के हैं तो मकर वालों को अगर देखा जाए तो यह गोचर की स्थिति व्यक्तित्व से बनी हुई है, पंचम से बनी हुई है, तो विद्यार्थी हैं तो दिक्कत। व्यक्तित्व को के की परेशानी का अर्थ होता है कि अच्छा करने के बावजूद न मिल पाना, कार्यक्षेत्र में परेशानी या काम न होना, यानी हर तरह से परेशानी। साढ़े साती भी चल रही है। कुंभ की अगर हम बात करें तो व्यय और चतुर्थ से संबंध, व्ययाधिक्य, घर में कलह का वातावरण, और मीन की स्थिति से अगर हम चर्चा करें तो ये परिस्थिति लाभ और पराक्रम से बन रहा है। कोई बहुत ज़्यादा परेशानी तो नहीं, लेकिन संबंधों में बड़े भाई बहन छोटे के साथ संबंधों में परेशानी। मूल मूल मुद्दा ये नहीं था, कोई टोके ना इसलिए मैंने फटाफट बोल दिया। मूल मुद्दा ये है कि इतनी सारी मानसिक अशांति और परेशानियों के बीच ये छोटी छोटी बातें कहां मायने रखती हैं। इतनी सारी बड़ी परेशानियों के बीच ठीक इस बात को पलट दीजिए, ये छोटी छोटी बातें बेहद मायने रखती हैं, बेहद मायने रखती हैं। और इसी के कारण उदाहरण से समझिए कि सौ लोग हैं, सौ लोग हैं, अलग अलग राशि के हैं, सबके घर में कोई ना कोई कोई ना कोई परेशानी होगी। अभी वर्तमान समय में जो महामारी चल रही है इसके चलते सब थोड़े थोड़े मानसिक रूप से अशांत होंगे। अब इसी में से किसी के यहां घर में दाम्पत्य में भी कलह शुरू हो जाए, नॉर्मल परेशान मानसिक रूप से थे ही, कुछ ना कुछ हर के जीवन में चलता है, माहौल को लेकर के परेशान था, तो दो दो परेशानी तो सबके पास थी, लेकिन एक तीसरी परेशानी अगर दाम्पत्य से निकल करके आई तो दाम्पत्य से निकल करके आने का मतलब है कि इधर दाम्पत्य का मतलब तो उधर भी, तो दो लोगों का आपस में टकराहट हो सकता है, एक और नई परेशानी वहां खड़ी हो जाएगी, हो सकता है एक और नई परेशानी खड़ी हो जाएगी, तो वहां तीन चार पांच परेशानियां फिर बढ़ जाएंगी। ये है गोचर। आशा करता हूं आज एक ज्योतिष का जो मूल उद्देश्य मैंने आपको बताया कि कई बार ऐसा लगने लगता है कि क्या उद्देश्य है, फिर लोग विचलित हो जाते हैं। विचलित न होइए, अगर ज्योतिष पर मंथन कर रहे हैं तो सदैव हमारा कर्तव्य है रिसर्च करना, खोज करना, वो आप करते रहिए।
आज के विषय के लिए आशा करता हूं आपको ये समझ में आया होगा और आप समझेंगे इस विषय को और गहराई से। आप इस चक्र को लीजिए, कुछ नहीं तो अपने लग्न के साथ जोड़ करके देखिए और चंद्रमा को सवा दो दो दिन पर नक्षत्र के हिसाब से आगे बढ़ाइए। आप अपने जीवन पर इसका विशेष प्रभाव साफ-साफ देख लेंगे। इजाजत दीजिए, नमस्कार।